ओम नमा शिवाई नमशकार दोस्तों मैं कमला तिवारी आपका हार्दे कभी नंदन करती हूं हमारे चैनल धर्म एकास्था में दोस्तों हमारे चैनल को लाइक कीजिए सिस्क्राइब कीजिए दोस्तों बेल आइकन दबाना बिलकुल नहीं भूलिए ताकि हमारे चैनल से जुड़ी हुए सारे अपडेट साब को मिलते रहें दोस्तो इस वीडियो में हम जानेंगे सावन के महिने में हमें क्या चीज़े करनी चाहिए और कि चीज़ों से पचना चाहिए दोस्तो हिंदु धर्म के लोगों की सावन के महिने से गहरी आस्था जुड़ी हुई है यह महिना भगवान शिव को बेहत प्रिय है इसलिए इस महिने जो भक सच्चे इरदे से देवों के देव महादेव की अराधना करते हैं उनके जीवन के सारे कश्ट दूर हो जाते है सावन महिने में शिवलिंग का जला विशेक करने को खास महत्व के अंतरगत माना जाता है इसलिए इस महिने हर व्यक्ति को शिवलिंग पर जल अर्पित करना चाहिए सावन के महिने में कुछ खास नियम बताएगे है जिनका पालन करना जरूरी है आए जानते हैं सावन में क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए दोस्तों सबसे पहले जानेंगे सावन में क्या करना चाहिए दोस्तों सावन में भगवान शिव की पूजा अर्चना करें उनका अभिशे करना बिल्कुल नहीं भूले इस पवित्र महिने में ओम नमशिवाय मंत्र का जाब जरूर करें भगवान शिव को इस महिने बेल पत्र भांग धतूरा आदि चीजे अर्पित करें भगवान शिव के साथ साथ माता पार्वती की भी पूजा करें दोनों की पूजा सचेहरदे सी कीजिए दोनों की आर्थी उतारिए संबव हो तो संबार का व्रत करें दोस्तों रुद्राक्ष धारन करने के लिए सावन का महिना अत्यंत शुब माना जाता है इसलिए यदि आप रुद्राक्ष धारन करना चाहते है तो सवन के महिने से अच्छा कोई दूसरा समय नहीं होगा दोस्तों सावन के महिने में दूद्र और दूद से बनी चीज़ों का द्यान अत्यंत शुब माना जाता है इसलिए आप दूद और दूद से बनी चीजें दान कीजिए दोस्तों आप जान देंगे सावन में क्या नहीं करना चाहिए दोस्तों सावन में मास और शराब का सेवन नहीं करना चाहिए इस महिनी तेल से मालिश भी नहीं कराने चाहिए अपनी शरीर पर तेल नहीं लगाना चाहिए दोस्तो इस पवित्र महिने में दोपहर के समय सोना नहीं चाहिए इससे महादेव रुश्ठ होते हैं दोस्तो सावन के महिने में पुर्षओं को दाड़ी और बाल नहीं कटवाने चाहिए दोस्तों प्याज और लसुन जैसा तामसिक भोजन का त्याग करना चाहिए दोस्तों इस महिने कांसिक के बर्तन में भोजन नहीं करना चाहिए भागवान शिव को तुलसी के पत्ते नहीं चड़ाने चाहिए दोस्तों भगवान शिव को हल्दे की गाट भी नहीं चड़ानी चाहिए दोस्तों एक विशेश बात स्त्रियों को सोमवार के दिन अपना सर नहीं दोना चाहिए तो सावन के महिने में सोमवार के दिन स्त्रियां इस चीज़ का विशेश ध्यान रखे कि उन्हें अपना सर नहीं दोना चाहिए यदि स्त्रिया मासिक धर्म के अंतरगत है तो इस चीज़ को बिलकुल नहीं करना चाहिए स्त्रियों को अपने मासिक धर्म का सर सोंबार के दिन बिलकुल नहीं दोना चाहिए दोस्तों सावन का महिना इस साल चार जुलाई से प्रारंब हुआ है और इसकी समापती 31 अगस्ट को होगी पंचान के नुस साल सावन का महिना 69 दिनों का है इसी वज़े से सावन में मलमास का लगना है अपने में अनुपम संयोग है सावन में मलमास 18 जुलाई से 16 अगस तक रहेगा ऐसे में भक्तों को भगवान शिव के साथ भगवान विश्णों की कृपा प्रापतों की दोस्तों इस प्रकार की अन्य जानकारी है तूं हमारे चैनल को देखते रहे लाइक कीजिए सस्क्राइब कीजिए वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट सेक्शन में ओम नमस्षिवाय जरूर लिखिए धन्यवाद